Hi everyone, I welcome to all of you on Mathematics Inquiry. आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि Unbalanced Transportation Problem क्या होती है और हम साथ-साथ ये भी सीखेंगे कि Unbalanced Transportation Problem को हम सॉल्व किस तरीके से करते हैं। पेपर में दो तरीके से आपसे Unbalanced Transportation Problem पूछी जाती है। पहली, या तो वो शॉर्ट, अ, जो आंसर टाइप क्वेश्चंस होते हैं उसमें पूछेंगे, तो आपसे इसकी डेफिनेशन पूछ सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा आपको एक एग्जाम्पल देना होगा। और अगर यही क्वेश्चन आपसे लॉन्ग में पूछते हैं तो आपसे इसको सॉल्व करवाया जाएगा। बेसिकली ज़्यादातर इसके जो चांसेस होते हैं वो शॉर्ट में आने के होते हैं, क्योंकि लॉन्ग में बहुत से अलग क्वेश्चंस होते हैं। आपसे lpp, linear programming से या बहुत से मेथड हैं, सिंप्लेक्स आपने पढ़ रखे होंगे तो वहाँ से पूछ सकते हैं। इसके लॉन्ग क्वेश्चन में आने के चांसेस थोड़े रेयर होते हैं, बट शॉर्ट में ज़्यादातर देखने को मिलती है ये, ठीक है। तो यहाँ पे लिखी हुई है Unbalanced Transportation Problem. सबसे पहले एक बार हम इसकी डेफिनेशन पे एक नज़र डाल लेते हैं। A transportation problem is said to be an unbalanced transportation problem if the sum of available, available और ये जो कैपेसिटी होती है ये, इस, ये क्या होती है एक बार इसे देख लीजिएगा। ये जो यहाँ पे लिखा होता है, ये जो, अ, यहाँ पे जिसका यहाँ पे सम लिखा होता है अवेलेबल, इसको हम बोलते हैं अवेलेबल, बट ये कभी-कभी कैपेसिटी भी यहाँ पे लिख करके दे देते हैं। और जो यहाँ दूसरी साइड में आपको लिखा होता है रिक्वायरमेंट, यहाँ पे कभी-कभी आपको डिमांड भी दे देते हैं। तो बस यही है कि इसका और इसका जो सम होता है वो इक्वल होना चाहिए। दोनों का सम अगर बराबर होगा तो वो आपकी बैलेंस Transportation Problem कहलाएगी, और अगर वो दोनों का सम जो है वो, अ, बराबर नहीं हुआ, not equal to हुआ, तो वो आपकी Unbalanced Transportation वाली प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। बस इतनी सी डेफिनेशन है। ये थोड़ा सा मैथमेटिकल लैंग्वेज में लिखा हुआ है कुछ, इसको आप देख लीजिएगा, लिखना हो तो लिख दीजिएगा। अब हम आते हैं इसके सॉल्यूशन पे कि इसको हम सॉल्व किस तरीके से करते हैं। तो यहाँ पे एक ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम लिखी हुई है, ये अनबैलेंस्ड है। ये मुझे कैसे पता चला कि ये अनबैलेंस्ड है, तो सबसे पहले इसको हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे इसको पता करने के लिए सबसे पहले हमें क्या निकालना पड़ेगा, इसका सम, मतलब टोटल अवेलेबल यहाँ पे कितने हैं, और फिर उसके बाद में हमें सम निकालना पड़ेगा टोटल रिक्वायरमेंट का, तो वो हम निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे जो टोटल अवेलेबल था हमारा, इसको मैंने ऐड कर दिया 50, 40, 70, तो ये हो गया 160। और जो टोटल रिक्वायरमेंट थी हमारी, जो यहाँ पे गिवन थी 30, 25, 35, 40, इसको हमने ऐड कर दिया तो यहाँ पे हो गया 130। तो यहाँ से ये चीज़ मुझे पता चल गई कि जो 160 है ये 130 के तो इक्वल है नहीं, तो ये पता चल गया कि ये जो ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम दी हुई है ये अनबैलेंस्ड है। और अगर आपको बैलेंस्ड गिवन होगी तो वहाँ पे इसका और इसका सम जो होगा वो इक्वल होगा। तो अब ये तो पता चल गया अनबैलेंस्ड है। अब देखते हैं कि इसको हम सॉल्व किस तरीके से करेंगे।
तो इसके सोल्यूशन के लिए क्या करना होता है, सबसे जो फर्स्ट स्टेप होता है, इसी जो ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम गिवन है इसको हम दोबारा से लिख लेते हैं, एज इट इज़ आपको नोट करना है। और एक मेन जो चीज़ होती है इसको हमें बैलेंस्ड बनाने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, बस वो हमें यहाँ पे ध्यान रखना होता है। तो इसको मैंने इस पेज पे लिख लिया है। तो ये मैंने पूरी ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम को इस वाले पेज पे दोबारा से लिख लिया है, ठीक है। मुझे क्या आ, कमी पड़ रही थी, जब हमने अवेलेबल को जोड़ा था तो हमें 160 मिल गया था पूरा का पूरा, ठीक है। और जब हमने रिक्वायरमेंट को जोड़ा था तो हमें 30 कम मिला था। तो वही बस हमें क्या करना है, उसी जिसमें कमी है उसमें हमें 30 ऐड कर देना और उस रो को या उस कॉलम को कंप्लीट करने के लिए हम ज़ीरो ज़ीरो का यूज़ करेंगे। यहाँ पे कमी जो थी वो हमें कॉलम में थी, मतलब यहाँ से आप देखिए, यहाँ से ऐसे ऐसे करके जब हम ऐड कर रहे थे, क्योंकि हम इन वाली डिजिट्स को चूज़ करते हैं तो हमें कमी कॉलम में थी। कभी अगर आपको यहाँ पे कमी, मतलब यहाँ पे जो डिफरेंस है वो इक्वल नहीं आया, तो हम यहाँ पे ज़ीरो वाली रो ऐड कर देते हैं और हम जो लास्ट में जो उनका डिफरेंस होता है उसे, और हमेशा लास्ट वाली में ऐड करते हैं। जैसे हमें यहाँ पे ज़रूरत थी तो हमने लास्ट कॉलम में, कॉलम जो डब्ल्यू फाइव हमने बनाया उसे हमने लास्ट में ऐड किया। अगर यहाँ पे रो की बात होती तो हम यहाँ पे एफ फोर बनाते और हम लास्ट में ऐड करते, ठीक है। तो सिंपली ये हो गई अब आपकी बैलेंस्ड, तो बैलेंस्ड हो गई है। तो आपके पास तीन मेथड है, नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर रूल है, वोगल्स अप्रॉक्सीमेशन मेथड है, एक least cost unit cost penalty method है, ठीक है। तो एग्जाम में ज़्यादातर मेंशन होता है कि आपको किस मेथड से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है, और अगर नहीं मेंशन है तो आपको जो मेथड सबसे बढ़िया आता है लगा सकते हैं। तो यहाँ पे जो सबसे छोटा मेथड जो यूज़ होने वाला है, मैं नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर रूल से इसको सॉल्व करूँगी। तो इसका, इसको हम सॉल्व करेंगे solve by north west corner rule. तो जो नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर रूल है, जिसको नहीं आते वो तो आज इसी वीडियो में भी सीख जाएगा, क्योंकि मैं अच्छे से एक्सप्लेन करूंगी। और अगर आपको अलग से सीखना है तो उसकी भी डिटेल वीडियो मैंने बना रखी है, देख लीजिएगा एक बार उसको। तो नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर रूल का रूल क्या होता है कि आपको यहाँ पे जो नंबर होते हैं, सारा जो रूल जो अप्लाई होता है वो ये जो अवेलेबल और ये जो रिक्वायरमेंट होता है उन्हीं के बीच में होता है, मतलब इन पे डिपेंड करता है रूल, तो यहाँ अप्लाई होगा। तो आपको सबसे पहला स्टेप होता है इस, इसमें और इसमें चूज करना होता है, मतलब पहले वाले में इनमें सबसे छोटा कौन सा है, यहाँ पूरे में मत चूज कीजिएगा वरना यहाँ पे तो आपको टेन दिख जाएगा, वो ले, ले लेंगे। इसमें और इसमें, मतलब इसका फर्स्ट इसका फर्स्ट कंपेयर होती है, इसमें सबसे छोटा क्या है, थर्टी छोटा है। और एक चीज़ और, यहाँ पे भी अगर थर्टी होता तो सही था, अगर यहाँ ट्वेंटी होता तो हमें यहाँ से ट्वेंटी इस नंबर को देना होगा, क्योंकि हम यहाँ पे जो नंबर है उस वो मतलब उससे हम ज़्यादा नहीं दे सकते। अगर यहाँ पे ट्वेंटी आपने थर्टी दे दिया तो ये क्वेश्चन गलत हो जाएगा। नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर रूल में होता है कि आपको इन दोनों में कंपेयर करानी होती है, जो सबसे छोटा होता है उसको हमें देना होता है, और ये चेक करना होता है कि जिस नंबर को हम यहाँ पे मतलब दे रहे हैं, यहाँ पे इस नंबर के पास में लिख रहे हैं, तो ये जो मतलब वो नंबर इस नंबर से छोटा ही होना चाहिए या बराबर भी हो सकता है, बट इससे बड़ा नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे थर्टी तो छोटा है तो थर्टी हम कम्प्लीटली इस नंबर को दे देंगे। तो यहाँ पे थर्टी करके आप ऐसे बना दीजिए। जो नंबर हम कम्प्लीटली दे देते हैं उसको हम कैंसिल कर देते हैं और उसके सामने जो रो या कॉलम होता है उसको कैंसिल कर देते हैं, हो गया। अब जो नंबर दिया है उसको इस वाले नंबर से माइनस करते हैं तो फिफ्टी में से थर्टी जाएगा तो यहाँ पे बच गया है ट्वेंटी। अब ये हो गया। अब फिर से आप कंपेयर कीजिए, अभी ये नंबर यहाँ पे पूरा मतलब कम्प्लीटली ख़त्म नहीं हुआ है, तो अभी जब तक यहाँ नंबर आएगा हम कंपेयर उसी की करेंगे, भले यहाँ पे मैं यहाँ पे ख़त्म हो जाए उससे ही कंपेयर होगी, ठीक है। तो यहाँ पे भी नहीं आपको एंटर करना है, इन नंबर को भूल जाइए। अब आप देखिए यहाँ पे ट्वेंटी है अभी और यहाँ पे क्या है ट्वेंटी फाइव है, क्योंकि थर्टी कम्प्लीटली ख़त्म है तो उसको तो अब हमें लेना ही नहीं है। अब ट्वेंटी और ट्वेंटी फाइव में छोटा कौन सा है ट्वेंटी, तो ट्वेंटी आप उठाइए और यहाँ से टेन ट्वेंटी कैंसिल कर दीजिए और ट्वेंटी आप यहाँ पे लिख दीजिए। ट्वेंटी आपने कम्प्लीटली दे दिया इसको, तो ट्वेंटी जैसे ही दिया इसके सामने की जो पूरी की पूरी रो थी उसको कैंसिल कर दीजिए। अब ट्वेंटी फाइव में से ट्वेंटी को घटाना होता है तो यहाँ पे बच जाएगा फाइव। और एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जो नंबर हम यहाँ इस इसमें लिखते हैं, मतलब ये जो यहाँ पे इतने में लिखते हैं डिमांड और रिक्वायरमेंट को छोड़ करके वो सर्कल करते हैं, और जो इधर उधर लिखते हैं उसको सर्कल मत कीजिए, या करना हो तो कर लीजिए, बट कैलकुलेट जब हम आंसर करते हैं तो हम इन्हीं नंबर का यूज़ करते हैं खाली, ठीक है। अब फिर से चूज करिए, अब यहाँ पे ये नंबर कम्प्लीटली खत्म, यहाँ पे ये खत्म हो गया, अभी यहाँ पे फाइव है, अब इसकी कंपेयर इससे होगी। अब फाइव और फोर्टी में बड़ा छोटा कौन सा है, फाइव छोटा है, फाइव कम्प्लीटली कैंसिल कर दीजिए, उसके सामने जो रो या कॉलम होता है उसको हम दे देते हैं। फाइव कम्प्लीटली दे दिया तो उसके सामने ये बचा, कैंसिल हो गया। अब फोर्टी में से फाइव को यहाँ से माइनस करेंगे तो यहाँ हो जाएगा थर्टी फाइव, ठीक है। और अब फिर से कंपेयर कीजिए थर्टी फाइव थर्टी फाइव, अब देखिए दोनों में इक्वल है, अब आप कोई दे दीजिए, अब आंसर पे कोई भी आपके इफेक्ट नहीं आएगा। अगर आप थर्टी फाइव भी देंगे तब भी आंसर सेम आएगा और ये वाला थर्टी फाइव देंगे तब भी आंसर सेम आएगा, ठीक है। तो मैंने क्या किया, यहाँ से थर्टी फाइव को क्रॉस किया और मैंने यहाँ पे टेन को दे दिया, इसको सर्कल कर दीजिए। अब थर्टी फाइव कंप्लीटली दे दिया, इसको क्रॉस, अब थर्टी फाइव को यहाँ पे माइनस कर देंगे, ये भी खत्म हो गया, ठीक है। अब जैसे ही खत्म हो गया, अब यहाँ पे यहाँ पे तो कुछ बचा ही नहीं है, तो इस वाली को भी हम कैंसिल कर देंगे। अब यहाँ पे टेन नहीं था, फोर्टी था, वो मैंने मिस्टेक से लिख दिया था, तो यहाँ पे पीछे आप देख लीजिएगा, ठीक है। फोर्टी और सेवेंटी में छोटा नंबर कौन सा है, फोर्टी छोटा है तो फोर्टी कैंसिल कीजिए, इसको दे दीजिए, फोर्टी कैंसिल करके दे दिया। अब यहाँ कुछ है नहीं काटने पीटने के लिए, अब फोर्टी में सेवेंटी में से फोर्टी चला जाएगा, यहाँ पे बचेगा थर्टी। अब थर्टी थर्टी दोनों में कॉमन है तो थर्टी हमने यहाँ पे दे दिया और यहाँ से ये दोनों नंबर हो गए कैंसिल, ठीक है। तो इसको सर्कल कर दीजिए। जब पूरा कैंसिल हो गया तो अब जो भी बचा है उसको आंसर लिख लीजिए। आंसर फाइंड करने का क्या तरीका होता है, यहाँ पे कॉस्ट लिखते हैं, यहाँ से स्टार्ट करते हैं, ऐसे करके कुछ ऐसे बनाते हैं। ये डिज़ाइन आपको बनाने की ज़रूरत नहीं है, अगर आप नहीं, नहीं भी बनाएंगे तब भी सही है। तो जो भी सर्कल है उसको ऐसे मल्टीप्लिकेशन करते हुए, प्रोडक्ट करते हुए लिख लेते हैं। जैसे इलेवन इंटू थर्टी, फिर क्या है ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी लिखते हैं, फिर नेक्स्ट क्या है सिक्सटीन इंटू फाइव लिख लेते हैं, देन फिर क्या बचा हुआ है यहाँ पे टेन इंटू थर्टी फाइव बचा हुआ है। देन आगे आप बढ़े नाइन इंटू फोर्टी है, फिर है ज़ीरो इंटू थर्टी। इन सबको ऐड कर दीजिए। जब इनको ऐड करेंगे तो वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड ट्वेंटी ये आपका हो गया आंसर, ये होगा इसकी कॉस्ट। तो वैसे तो इतना होता है और कभी-कभी आपको इसमें भी ऑप्टिमलिटी टेस्ट लगाने को बोलते हैं, इतना ज़्यादा नहीं करने का आएगा, एक आठ या दस नंबर के क्वेश्चन में इतना ही सफिशिएंट है आपको करना। आपको नेक्स्ट किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, आप कौन सा नया टॉपिक पढ़ना चाहते हैं, आप मुझे कमेंट कॉलम में बता सकते हैं, मैं उस पर वीडियो बना दूंगी। और till then take care, thank you.